एक सौ प्लस घर नदी में गिर गया।
आप नदी में बह गया।
न- ये school में रहता है।
तो अभी आप कहाँ रहते हैं?
एक घर में दस परिवार, पाँच परिवार।
कोई रोकता टोकता नहीं है?
मेरा घर नहीं है तो क्यों रुकेगा? वही है बचा है, नहीं तो पेट नहीं चलता है मेरा।
पंद्रह सोलह लोग इस हॉल नुमा कमरे में रहते हैं। ये एक school है, टीचर आते हैं यहाँ पे?
हाँ हाँ। को निकालेंगे ही।
पीएम आवास वावास का कुछ भी यहाँ पर वो नहीं।
नहीं, कुछ भी नहीं।
तो कमरे के चारों कोनों में चारों परिवारों के अपने अपने चूल्हे रखे हुए हैं।
अब मेरे साथ अगर कल क्या होगा ना होगा मुझे भी नहीं पता।
नमस्कार, मैं MukulSinghChauhan और Jist की चुनावी यात्रा पहुंच चुकी है पश्चिम बंगाल के Murshidabad और हम सुबह से Murshidabad के कई सारे एरियाज़ को कवर कर रहे हैं। शाम हो गई है और अंधेरा हो गया, लेकिन फिर भी हम आपको कुछ यहाँ की कहानियाँ हैं जो बताने की कोशिश कर रहे हैं। दरअसल हम महेश टोला गांव में मौजूद हैं। ये मालदा साउथ लोकसभा के अंतर्गत आता है क्षेत्र और पता नहीं आपको कैमरे पे कितना दिख पाएगा, लेकिन यहाँ पर ये आप देख पाएंगे कि इधर जो जिधर की तरफ मेरी उंगली है ये गंगा नदी है और इधर के साइड में उधर दूर आपको अगर शायद थोड़ा बहुत दिख पा रहा हो कि ये घर है जो बह चुका है और यहाँ पर ये पूरी सड़क जो है ये भी बह रही है इसी पानी के अंदर। तो यहाँ पर कई सारे लोग हैं गांव के जो प्रभावित हो रहे हैं इस चीज़ से और हमको बताया गया कि लगभग सौ परिवार यहाँ पर ऐसे हैं जिनका घर इसी तरीके गंगा जैसे जैसे बढ़ी तो उनका घर भी इसी तरीके से बह गया है और उन लोगों ने पनाह कहाँ ली है, यहाँ के school हैं जो आंगनबाड़ी school हैं, वहाँ पर लगभग पाँच सौ लोग, मतलब सौ परिवार के अंदर लगभग लगभग चार पाँच लोग एक परिवार में हैं, तो वो लोग स्कूलों के अंदर रह रहे हैं क्योंकि उनको जगह तो दे दी है सरकार ने, लेकिन उनके पास बनाने के लिए पैसा नहीं है घर, तो वो लोग अभी वहाँ पर शेल्टर लेकर के रह रहे हैं। और इस तरीके से यहाँ पर हर साल जैसे ही पानी बढ़ता है, जैसे ही बारिश का मौसम आता है, तो वो बह जाते हैं लोगों के घर और ये लगातार बढ़ता चला आ रहा है। तो हम यहाँ पर कुछ विक्टिम्स हैं जिनसे बात करने की कोशिश करेंगे, कुछ पीड़ित हैं जिनसे बात करने की कोशिश करेंगे जिनका घर इसी तरीके से गंगा के बढ़ने से बह गया है, नदी में बह गया, नदी में बह गया।
घर में चल गया नदी में, नदी में चल गया।
हाँ, क्या नाम है आपका?
श्यामल सरकार।
अच्छा, तो सरकार साहब ये बताइए कि आपका जो ये गांव है इसमें से कितने लोग ऐसे होंगे जिनका घर ये बह चुका होगा इसमें गंगा में?
एक सौ प्लस, एक सौ प्लस घर नदी में गिर गया।
अच्छा, आप और ये हर साल नदी बढ़ती है इसी तरीके से?
हाँ हाँ हाँ।
और ये बताइए कि आपका भी घर इसमें बह गया, आपका भी घर चला गया?
ये हाँ हाँ, घर चल गया। ये ये तो एक बछर है, एक साल हो गया।
कब की बात है ये, कब गया? एक साल हो गया। तो अभी आप कहाँ रहते हैं?
ये school में रहता है।
आप भी school में रहते हैं वहाँ पर। कब गया वो? एक साल पहले।
एक साल पहले।
आप कहाँ रहते हैं?
school में।
अच्छा, मतलब सारे ही लोग school में रह रहे हैं। किराए विराए के घरों में क्यों नहीं रहते आप? यहाँ किराए का घर मिलता है?
कब कहाँ से जाऊंगे हम, कहाँ जाऊंगे? किराए से तो बैलेंस लगेगा मेरे।
पैसा लगेगा किराए में बोल रहे हैं। School, school में आपको आ, रहने के लिए आ, किस कहाँ से मतलब परमिशन मिल गई है आपको? कोई रोकता टोकता नहीं है?
परमिशन रोकता नहीं है कोई। कब क्यों रुकेगा?
क्यों रुकेगा? मेरा घर नहीं है तो क्यों रुकेगा?
अच्छा, तो school में तो मतलब कमरे नहीं होंगे, सब लोग एक साथ रहते हैं।
एक साथ है, एक घर में दस परिवार, पांच परिवार।
कितनी दूर है school?
तो ये बगल में।
बगल में है।
अच्छा, चलिए दिखाइए चल के। आप क्या काम करते हैं?
हम टोटो चलाते हैं।
तो काफ़ी अंधेरा हो चुका है, ये, ये बंद है। इधर इधर कितने लोग होंगे गांव में? कितने लोग हैं? कितने लोग हैं?
पाँच सौ, पाँच सौ परिवार है। श्रमिक, बीड़ी की श्रमिक है पूरे गांव।
अच्छा, यहाँ पर भी बीड़ी के सब श्रमिक हैं।
हाँ, वही है बचा है, नहीं तो पेट नहीं चलता है मेरा।
अगर बीड़ी का काम ये नहीं तो ये कौन, कौन करता है? आप भी करते हो? मतलब महिलाएं भी, महिलाएं करती हैं आपके?
हाँ, महिला ছেলে পুরো सब पूरे गांव करते हैं।
बाईं तरफ मेरे जूनियर हाई school है और दाईं तरफ प्राइमरी school है, है ना? अगर आपको ये आश्चर्य हो रहा हो कि school में, आ, इतनी रात को ये चहल पहल कैसे है, तो दरअसल ये वही परिवार हैं जिनके घर पानी के बढ़ने से चले गए और इनके पास पैसे नहीं हैं कि ये अपना घर बना सकें, तो ये लोग यहाँ पर शेल्टर लेकर के रह रहे हैं। और फ-, आ, फरहान साहब ये दिखाइए कि लोग बाग, आ, यहाँ पर रात तक बीड़ी बना रहे हैं क्योंकि ये इनके रोज़गार का एक साधन है। ये देखिए, ये बच्ची भी है, शर्माना नहीं है। तो ये कमरा है और इस कमरे में चार परिवार के लोग रहते हैं, है ना? चार परिवार के कितने लोग रहते हैं कुल मिलाकर के?
पंद्रह साल।
पंद्रह सोलह लोग इस हॉल नुमा कमरे में रहते हैं। ये एक school है और यहाँ पर बच्चे, महिलाएं और चार परिवार यहाँ पर रह रहे हैं। तो school में तो आप लोग रह रहे हैं, फिर यहाँ पढ़ाई कैसे होती है?
না, school চালু আছে।
तो school में पढ़ाई फिर कहाँ होती है? सब जगह तो आप लोग रह रहे हैं।
ওই যে ওই সাইডে ওখানে ওখানে।
यहाँ खाने का इंतजाम है, वहाँ पढ़ाई होती है।
एक कमरे में पढ़ाई होती है।
হ্যাঁ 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 আছে।
टीचर आते हैं यहाँ पे? आते हैं। कितने टीचर हैं आते हैं जो?
হ্যাঁ, ওই যে চারটা।
चार टीचर हैं जो आते हैं।
এটা ওপেন শেড আছে মনে হয় নাকি?
आप इमेजिन करिए कि, आ, ये लोग दो साल से इसी तरीके रह रहे हैं, एक कमरे में सोलह लोग। और, और बाथरूम वगैरह कहाँ जाते हैं आप लोग? बात कितने बाथरूम हैं यहाँ पे?
বাথরুম আছে এখানে, পায়খানা বাথরুম এখানে আছে।
कि, कि, कितने हैं? छः सात बाथरूम होंगे।
হ্যাঁ
अच्छा, तो सुब-, मतलब सुबह तो बहुत भीड़ हो जाती होगी, महिलाओं
হ্যাঁ হ্যাঁ, ভিড় মানে লাইন, আমাদেরকে লাইন দিয়ে করতে হয়, পায়খানা পেচ্ছাপ ধরেন লাইন দিয়ে করতে হয়।
लाइन लगानी पड़ती है सुबह, है ना?
হ্যাঁ, লাইন লাগাতে হ্যাঁ, সবাই।
और महिलाओं को तो बहुत दिक्कत होती होगी नहाने में और बाकी चीज़ों में।
না, এক ও স্নান টান করে তো ওগুলো সব গঙ্গাতে।
गंगा में नहाती हैं ये लोग।
गंगा में नहाते।
गंगा में नहाती हैं जा करके, यहाँ नहाने की व्यवस्था नहीं है।
আছে, কলে না, ওটা সব স্নান করে না গো, সব গঙ্গাতেই।
व्यवस्था है, भीड़ होता है बहुत ज्यादा, लेकिन करते हैं गंगा में जाके।
হ্যাঁ, ভিড়ের জন্য সব।
अच्छा, तो आप लोग गंगा में नहाने चले जाते हैं। हम्म, खाना कहाँ बनाती हैं आप?
খানা তো রান্না আমরা ঘরেই করি, নিজে রান্না করে খেতে হয় এরকম।
हम्म,
ওই যে রান্না করা।
तो ये अच्छा, यहीं पे तो चारों परिवार के लोग एक ही जगह खाना बनाते हैं?
না, সব আলাদা আলাদা, এক জায়গাতেই, মানে ঘর একটাই কিন্তু সব আলাদা আলাদা।
अलग अलग खाना सब अलग अलग बनाते हैं।
হ্যাঁ।
अच्छा, तो ये तो एक आदमी का है। अच्छा, ये इस तरीके से इधर दिखाइए फरहान साहब, ये <clears throat> इसी में इन चारों परिवारों ने अपने अपने चूल्हे यहाँ पर लगा रखे हैं। तो ये है, अ, यहाँ की स्थिति।
उधर भी है।
हाँ, तो कमरे के चारों कोनों में चारों परिवारों के अपने अपने चूल्हे रखे हुए हैं। इधर भी है एक चूल्हा, और इन्होंने बताया कि, और इधर भी दिखाइएगा,
সবাইকে
इधर भी दिखाइएगा। पीने का पानी क्या करते हो आप?
वो देखिए, वो जो ये है ना, उसमें पीने का पानी।
हाँ, क्या नाम क्या है?
বৃন্দাবন সরকার।
अच्छा, ये बताइए कि स्कूल नहीं जाते आप?
না।
अच्छा, क्यों?
ভর্তি লাইনে জন্ম সার্টিফিকেট ছিল না দিয়ে।
बर्थ सर्टिफिकेट नहीं था इसलिए एडमिशन नहीं हुआ।
नदी में चले गई डेथ सर्टिफिकेट।
अच्छा, वो उसका जो जितना भी डॉक्यूमेंट था, जब घर गिरा तो सब कुछ चला गया।
हाँ,
अब बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो एडमिशन नहीं हुआ है।
कितने दिन हो गए यहाँ रहते हुए?
দু বছর তাও।
दो साल लगभग।
दो साल से रह रहे हैं यहाँ पर। आराम से आइएगा, इधर कुछ तो है गड़बड़। अगर आपको ये लग रहा हो कि सबको कमरे मिल गए हैं तो आप गलत हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग इस तरीके से कमरे भी नहीं मिले हैं। इस तरीके से ये टाट बोलते हैं, तिरपाल बोलते हैं इसको, और इस तरीके से भी लोग रह रहे हैं यहाँ पर। सर्व शिक्षा अभियान, और जब बड़े-बड़े हम लोग शिक्षा को लेकर के, आ, आंकड़े डिस्कस कर रहे हैं, तब किसने सोचा था कि एक स्कूल Murshidabad के गांव वालों के लिए शेल्टर होम का काम करेगा।
कोई है नहीं।
ये बना रखा है, है ना? <clears throat> कब से रह रही हैं अम्मा आप यहाँ पे?
হুম, দু বছর থেকে।
दो बछोड़
अच्छा, इसमें कितने लोग रहते हैं इसके अंदर?
না, তিনজনে থাকি এখানে।
ती, तीन लोग रहते हैं।
तीन लोग रहते हैं इसके अंदर। तो भाषा का थोड़ा सा अंतर है, थोड़ा सा क्या काफ़ी अंतर है, तो हमें समझने की कोशिश कर रहे हैं कि, तो फिर मैं वही बात बोलूँगा कि ये लोग भी हमारे देश के नागरिक हैं, ये लोग भी वोट, वोट, वोट देते हैं। आप लोग वोट देते हैं? वोट देते हैं। तो देखिए वोट देते हैं ये लोग, है ना?
यहाँ कितने लोग रहते हैं इस कमरे में?
सातटा।
सात लोग रहते हैं। तो वही है, हर कमरे की वही कहानी है। आ, हर कमरे की वही कहानी है दो साल से। और ऐसे कई सारे स्कूल हैं जहाँ पर लोग इसी तरीके से रह रहे हैं सालों से, इस उम्मीद के साथ कि उनको एक दिन पैसा मिलेगा और वो घर बना पाएंगे। ज़मीन आप लोग को अलॉट हो गई है, ज़मीन अलॉट हो गई है,
পড়ে গেছে, কিছু তো আমরা টানতে পারিনি, সব শেষ হয়ে গেছে। বাচ্চা কাচ্চা নিয়ে বিড়ি বাঁধি আর কি করে খাবো, দিন আনি দিন খাই, আমাদের তো কিছু না।
रोज़ कमाते हैं रोज़ खाते हैं, ये बोल रही है ना ये।
আমাদের না, বিড়ি है ना,
আমরা এই বিড়ি আমরা এই বিড়ি বাঁধি, তারপরে কারখানাতে দিই, তারপর টাকা এনে তো বাড়িতে খাই।
তারপরে নিয়ে আসি দেখাই, আমাদের তো উপায় নাই, বাড়িটা কি করে বানাবো?
कभी नेता आता जा रहा है, काम नहीं हो रहा है, सब पार्टी का आते जा रही है, काम नहीं हो रहा है।
हम्म,
एक बार सरकार एक सौ करोड़, एक सौ कोटी टका दिया, काम नहीं हुआ।
हम्म, हम्म, हम्म।
क्या काज हो रहा है, काम नहीं हो रहा है। साल के बाद साल घर पर टू- टूटते ही जा रहा है, घर पर टूटते ही जा रहा है।
क्यों, क्यों काम नहीं, मतलब क्या लगता है आपको कारण कि आप लोग इतना परेशान हैं फिर भी आप लोग को बार बार आश्वासन दिया जाता है, लेकिन आपके ऊपर कुछ भी इसका सॉल्यूशन नहीं निकल रहा है, कुछ भी इसका समाधान नहीं निकल रहा है।
न, नदी में ऊपर से बाली आता है बस्ता में, बस्ता में नदी में फैलता है।
हाँ, हाँ,
पत्थर में, पत्थर से कोई कभी काम नहीं हुआ है।
हाँ,
कंकट में काम होता है तो अच्छा होता है, एक बार से हो जाएगी।
हाँ,
एक सौ करोड़ आती है, डेढ़ सौ करोड़ आते हैं, पचास करोड़ आ रहा है, काम नहीं हो रहा है।
हाँ, हाँ, हाँ,
सब बाली, बाली का बस्ता में आता है, नदी में फैल देता है, और कोई क्या काम होता है,
हम्म। मतलब पैसा अलॉट होता है लेकिन वो सही से उसका इस्तेमाल नहीं होता है।
सही काम नहीं होता है। हाँ,
तो क्या कारण लगता है आपको, मतलब इसके पीछे कारण क्या है कि आपकी समस्या जो है उसका कोई समाधान क्यों नहीं निकल रहा है?
जैसे सरकार, सरकार कुछ समाधान करेगा तो तब होगा, हम थोड़ी कर, करने पड़ेगा।
हाँ, हाँ, नहीं तो सरकार क्यों नहीं कर रही है समाधान, आपको क्या कारण लगता है?
सरकार टूट, सरकार जानते हैं क्यों नहीं करता है। नेता लोग आते हैं जाते हैं, देख रहा है, पूरे गांव आते हैं। एक बार जल सच मंत्री आया, मीटिंग हुआ, हो जाएगी, तब, तब, तब नहीं हुआ।
हम्म, केंद्र, केंद्र सरकार के जल शक्ति मंत्री आए, हाँ, स्टेट के।
नहीं, स्टेट।
तो आप लोग जैसे अभी इलेक्शन की वोटिंग होने वाली है और उसमें जिस कमरे में वोटिंग होगी उस कमरे को खाली करने को बोल दिया गया है, किसने बोली है बात?
हाँ हाँ हाँ, ये मेन जो वीडियो ऑफिस है यहाँ का, वो बोल के गए हैं कि जब तक वोट होगा यहाँ पर तब रूम खाली कर देना है, फिर जब वोट हो जाएगा तब आपको अंदर जाना है।
हम्म,
और एक तो त्यौहार गया तब बोल के गए पूरा स्कूल खाली करने के लिए। अब ये, ये पता नहीं स्कूल के क्लास के बच्चे सब पढ़-, पढ़ने लिखने के लिए वो और ये दिक्कत हो रही है।
क्यों? लेकिन एक डर बना रहता है कि यहाँ से भी निकाला जा सकता
हाँ, ये डर ये ज़रूरी है, यहाँ से निकाला गया है, इनको निकालेंगे ही। बस वो जो चावल दावल जो राशन वगैरह जो मिलता है वो उनके सिवा और कुछ भी नहीं।
पीएम आवास वावास का कुछ भी यहाँ पर वो नहीं मिला है।
नहीं, कुछ भी नहीं।
नहीं तो ये इसमें टंकी में पानी नहीं है।
नहीं, टंकी में पानी नहीं है, ये दिखाने का बस सो है। इनको दिक्कत होगी, हाँ, ये अपने आप निकलेंगे, चाहे ये घर में रहे या किराया लेके रहे या कहीं भी रहे, उनको कोई मतलब नहीं है किसी से।
जब सुविधाएं नहीं मिलेंगी, दिक्कत होगी तो अपने आप चले जाएंगे।
और यहाँ के लोग अगर जो कोई भी स्कूल में से दो
बात यदि अलग कहे तो उनके ऊपर एक्शन हो जाएगा। जैसे मैंने कहा, अब मेरे साथ अगर कल क्या होगा ना होगा मुझे भी नहीं पता, इसलिए बोलने से भी बहुत डरते हैं।
सब लोग बोलने से डरते हैं कि जो ज़्यादा बोलेगा उसके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है।
हाँ। हम्म।
तो ये है, हाँ, महेश टोला गांव और Murshidabad है ये जगह। लोकसभा की बात करूं तो साउथ मालदा है और <clears throat> यहाँ की ये स्थिति है कि लोग बाग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। हमने लोगों से उनकी तकलीफ़ समझने की कोशिश की। उम्मीद है कि उनको घर मिलेंगे, ऐसा कहा गया है। कुछ लोग कह रहे हैं कि इलेक्शन बाद उनको घर मिल जाएंगे। दो-दो सालों से वो लोग इसी तरीके से इन्हीं स्कूलों में रह रहे हैं और किसी तरीके से अपना जीवन चला रहे हैं। एक एक कमरे में दस-दस, बारह-बारह लोग रह रहे हैं और किसी तरीके से अपना जीवन यापन कर रहे हैं। तो ये तस्वीर भी आप तक पहुंचनी चाहिए, तस्वीर भी आपको दिखनी चाहिए कि यहीं पर इसी तरीके से आपके साथ इसी देश के नागरिक जो हैं वो किस दशा में या किस दुर्दशा में रहने को मजबूर हैं। क्या आप ऐसा जीवन चाहते हैं या आप चाहते हैं कि आपके आसपास ऐसा जीवन हो? कितना मुश्किल है ये। तो इन सभी चीज़ों के बीच में हम कोशिश कर रहे हैं कि हम आपको ईमानदारी से दिखा पाएँ जो हम देख रहे हैं। बाकी आप खुद सोचिएगा और हमें बताइएगा कि आपको रिपोर्ट से कैसी लग रही हैं। कैमरे के पीछे हैं Farhan Haider, मैं MukulSinghChauhan, West Bengal.